Okay, as an avid movie viewer जो कि स्पेशली Indian सिनेमा के उन कॉर्नर्स को एक्सप्लोर करना पसंद करता है जो कि हमारे इंडस्ट्री की एक्चुअल पोटेंशियल को दर्शाती है। एंड ये देख के मुझे बहुत अच्छा लगता है कि कैसे एक टाइम पे ऐसी मूवीज जिनको हम रेयर कहते थे या फिर हम कहते थे कि यार दसियों साल में ऐसी मूवीज एक बार बनती हैं, वैसी मूवीज की संख्या अब बढ़ रही है। क्योंकि ऐसे डायरेक्टर्स इवन एक्टर्स जो कि सिनेमा की आर्ट को समझते हैं, उसके वेरिएशंस को समझते हैं, उसके डाइवर्सिफिकेशन को समझते हैं, वो उभर के आ रहे हैं और लिमिटेड रिसोर्सेज में भी ऐसा कमाल करके दिखा रहे हैं जो कि बिग बजट मूवीज भी नहीं कर पा रही। एंड ऐसा ही एक और पोटेंशियल प्रोजेक्ट मुझे नजर आ रहा है जिसका नाम है Gaami. इसका ट्रेलर कल शाम में रिलीज हुआ और इसके पहले शॉट से ही मैं स्पीचलेस हो गया। I mean the production value of this movie is insane. Easily ये एक हॉलीवुड स्टैंडर्ड की फिल्म नजर आ रही है। लाइक काफी हद तक मुझे ये फिल्म रेवेनेंट की याद दिला रही है या फिर बैटमैन बिगिंस में जब ब्रूस वेन नंदा पर्वत पे जाता है तो वो पूरा सीक्वेंस मुझे याद आ रहा है इस फिल्म को देखकर। Like the shots, camera angle, colour grading, set design is exceptionally amazing. Like the best visual presentation I have seen in an Indian movie so far. And इस लेवल की प्रोडक्शन देखने के बाद जब मुझे मालूम चला कि इस फिल्म का बजट सिर्फ और सिर्फ अराउंड दो करोड़ है और ये क्राउड फंडेड फिल्म है जिसका प्रोडक्शन छह साल से चल रहा है, तो भाई साहब मेरे होश उड़ गए। Dear Om Raut, you you watching right? You you are देख रहे हो ना? और भाई ये ओम राउत और मनोज मुंतशिर, मतलब डेफिनेटली हनुमान मूवी आने के बाद से ये लोग कहीं सुमड़ी में छुप गए और जब थोड़ी सी हिम्मत आई कि चलो बाहर निकलते हैं, लो Gaami का भी ट्रेलर आ गया। एनीवे तो वापस आते हैं Gaami के ट्रेलर पे और इस ट्रेलर के बारे में in detail scene by scene बात करते हैं। तो सबसे पहले आता है फिल्म का नाम Gaami, और Gaami वर्ड का मतलब होता है Traveller, जो कि काइंड ऑफ इस फिल्म का बेसिक फाउंडेशन भी है, जहां पे हमारा प्रोटैगनिस्ट Shankar, जो कि एक अघोरी है, अपने एक प्रॉब्लम के सोल्यूशन की तलाश में ट्रैवल करेगा। अब ट्रेलर के शुरुआत में Shankar कहता है कि वो कौन है, कहां से आया है, उसको ये नहीं मालूम है। इनफैक्ट उसकी जो ये प्रॉब्लम है उससे भी ये कैसे सफर कर रहा है इसके बारे में भी उसे कुछ जानकारी नहीं है। अब बात रही प्रॉब्लम की, तो हमारा जो प्रोटैगनिस्ट है वो एक बहुत ही यूनिक डिसऑर्डर से जूझ रहा है जिसमें वो ह्यूमन टच को महसूस नहीं कर सकता। और ये चीज हमें scene में समझ आती है जहां वो ऐसे किसी को छूने की कोशिश करता है बट उसका हाथ ऐसे पास कर जाता है, तो मतलब काइंड ऑफ कुछ मिस्टिकल या फिर मैजिकल एलिमेंट है। एंड उसके अलावा उसका शरीर भी ऐसे नीला पड़ जाता है एंड उसमें गौर करो कि अंदर काइंड ऑफ जैसे कोई एनर्जी सर्ज हो रहा है। Now what I think ये काइंड ऑफ एक सिंबोलिज्म की तरह दिखाया जा रहा है या फिर एक कनेक्शन भी हो सकता है इसका हलाहल से। हलाहल वो विष जो कि समुद्र मंथन के दौरान निकला था और महादेव ने उसको पी लिया था, जिसके बाद से वो नीलकंठ बन गए थे। आई मीन ये सिर्फ मेरा एक अनुमान है क्योंकि इस scene को देख के मेरा सबसे पहला दिमाग वहीं पे गया, क्योंकि Shankar खुद भी एक अघोरी है और अघोरी शिव भगवान की ही पूजा करते हैं। फिर उसके बाद से हम देखते हैं कि जो बाकी अघोरी होते हैं वो Shankar से कहते हैं कि भलाई सबकी इसी में है कि तुम भाई यहाँ से चले जाओ। तो मतलब ह्यूमन टच ना फील कर पाना उसकी इकलौती दिक्कत नहीं है। I think कि जब Shankar ऐसे नीला पड़ जाता है तो कुछ और भी हजार्डस चीजें होती हैं जिससे कि दूसरों को नुकसान होता है एंड इसीलिए बाकी अघोरी उसको चले जाने को कहते हैं। अब Shankar के मेन प्लॉट के अलावा इस फिल्म में दो सब प्लॉट्स और चल रहे हैं। पहला जहां हमें दिखाया जाता है ये प्रिजन जो कि काइंड ऑफ एक सीक्रेट लैब है एंड ये जो बिल्डिंग दिखाई जा रही है ये सीजीआई या सेट डिजाइन नहीं है, ये फिश टाउन का एक अबैंडन्ड पावर प्लांट है जो कि फिलाडेल्फिया में लोकेटेड है। अब यहाँ पे ह्यूमंस के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया जा रहा है इस साइंटिस्ट के द्वारा एंड इस प्लॉट का सेंट्रल कैरेक्टर है ये लड़का जो कि एक टेस्ट सब्जेक्ट है। और हम ये अजीब सी चेयर भी देख सकते हैं जिसमें टेस्ट सब्जेक्ट को बैठाया जाता है क्योंकि आगे ट्रेलर में एक scene में हम देख भी सकते हैं कि इसमें उसी लड़के को बैठाया गया है। अब इसी scene में ये डायग्राम को नोटिस करो, ये एक्चुअली में साइमीज ट्विंस का डायग्राम है। एंड आगे भी हम एक और चार्ट देख सकते हैं जिसमें अलग अलग साइमीज ट्विंस के डायग्राम भी हैं। तो हो सकता है साइंटिस्ट का जो एक्सपेरिमेंट है इसका कोई ना कोई कनेक्शन साइमीज ट्विंस के साथ हो सकता है, माइट बी। फिर दूसरा सब प्लॉट आता है जहां गांव में दुर्गा नाम की एक औरत रहती है जो कि एक देवदसी होती है। देवदसी मतलब एक ऐसी औरत जो कि एक मंदिर में एक देवता या फिर एक देवी के सेवा में अपने जीवन को समर्पित कर देती है। तो फिर हमको दिखाया जाता है कि उसको देवदसी के पद से निष्कासित कर दिया जाता है। एंड इसका रीजन भी हमें दिखाया जाता है कि वो शादी कर लेती है एंड देवदसी को शादी करने की परमिशन नहीं होती है एंड वो गांव छोड़कर चली जाती है। और फिर उसकी बेटी को हमको दिखाया जाता है जो कि सब प्लॉट की सेंट्रल कैरेक्टर होगी। तो ये जो तीनों प्लॉट्स हैं इनका डेफिनेटली आपस में कोई कनेक्शन है एंड ये तीनों प्लॉट्स film में एक पॉइंट पे आके कन्वर्ज होंगे। फिर आता है नेक्स्ट scene जहां पे Shankar को फाइनली उसके डिजीज का क्योर मिलता है जो कि है एक सेल्फ इल्यूमिनेटिंग मशरूम जो कि उगते हैं हिमालय के द्रोणागिरी पर्वत में, लेकिन वो भी सिर्फ और सिर्फ वैद्य तिथि की रात में जो कि छत्तीस साल में सिर्फ एक बार आती है, जिसको टच करने से Shankar की ये डिजीज क्योर हो सकती है। लेकिन इसमें एक कैच और है कि Shankar के पास सिर्फ और सिर्फ दो हफ्ते हैं एंड दो हफ्ते में अगर वो द्रोणागिरी पर्वत नहीं पहुंचा तो उसको अपनी इस बीमारी को ठीक करने के लिए छत्तीस साल और इंतजार करना पड़ेगा। फिर आगे ट्रेलर में इस scene में इस प्रिजन में ये साइन देखो दीवार पे, ये एक त्रिकेत्र है या फिर इंग्लिश में जिसको हम कहते हैं ट्रिनिटी नॉट. एंड ये सेम साइन ट्रेलर में हम आगे Shankar को भी बनाते हुए देख सकते हैं बर्फ में। तो यहाँ पर क्लियरली Shankar और इस प्रिजन का कनेक्शन तो है। माइट भी Shankar भी इस प्रिजन में एक टेस्ट सब्जेक्ट हो और उसकी जो ये कंडीशन है वो माइट भी उसके ऊपर हुए एक्सपेरिमेंट्स की वजह से आई हो, बट फिर वो यहाँ से जैसे तैसे भाग गया लेकिन सब कुछ भूल भी गया। And this is the reason कि उसको अपने बारे में और अपने इस कंडीशन के ओरिजिन के बारे में कुछ भी नहीं मालूम। एंड माइट भी यही वो scene हो जहां उसे उसके पास के बारे में पता चले। फिर नेक्स्ट scene में ये आदमी कहता है कि गांव में बेटर हार्वेस्ट करने के लिए हमें देवदसी को वापस लाने का मास्टर प्लान बनाना होगा। तो इसका मतलब देवदसी यानी कि दुर्गा के गांव से जाने के बाद से उस गांव में फसलें अच्छी नहीं हो रही हैं एंड अब गांव वाले दुर्गा को वापस लाने के लिए उसकी बेटी का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि आगे एक scene में गांव वाला कहता भी है कि हमें लड़की को ढूंढना होगा आज रात तक। एंड फिर आगे एक scene में हम गांव वालों को देख भी सकते हैं कि वो लड़की को पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं। फिर आगे हम इस लड़के को भी इस प्रिजन से भागने का अटेम्प्ट करते हुए देख सकते हैं, कोई सुरंग वगैरह बना के वहां से भागने की कोशिश। फिर उसके बाद से जो प्रिजन है उसका एक प्रॉपर लुक भी मिलता है हमें, जैसा कि हम देख सकते हैं कि ये एक पहाड़ी इलाके में है एंड मोस्ट प्रोबेबली ये भी हिमालयन रेंज में ही होगा एंड Shankar का दोबारा से इस जगह से सामना होगा, क्योंकि एक scene में ये लड़की Shankar से कहती है कि क्या तुम जिंदगी भर ह्यूमन टच के बिना रह सकते हो। तो इसका मतलब Shankar अपने मेन मिशन यानी कि मशरूम को ढूंढने से डेविएट होगा। हो सकता है कि जब उसको अपने पास के बारे में मालूम चलेगा तो वो वापस से इस लैब की तरफ जाएगा इस साइंटिस्ट को कन्फ्रंट करने। एंड माइट भी ये जो लड़का है उसके साथ भी वही किया जा रहा हो जो कि Shankar के साथ किया गया होगा एंड यही इन दोनों कैरेक्टर्स के बीच में कनेक्टिंग डॉट बन सकता है। फिर ये मंदिर का शॉट, यहाँ कोई डिटेल नहीं है बट पर्सनली मुझे ये शॉट इतना ज्यादा अच्छा लगा कि मैं क्या बताऊं, so I had to mention it. फिर नेक्स्ट scene में हम फिर से इस लड़के को ऐसे बर्फ को तोड़ने की कोशिश करते हुए देख सकते हैं, तो शायद इस टनल से निकलने के बाद से वो इस थिन आइस वाली लेयर में चला गया होगा एंड अब इसे तोड़ने की कोशिश कर रहा है। And then finally trailer end होता है इस लाइन वाले scene से, like this is so amazing and seamless. Again दो करोड़ के बजट में ऐसा आउटपुट हैट्स ऑफ। तो भाई ये था मेरा breakdown Gaami के ट्रेलर को लेकर। बाकी ओवरऑल जितना मुझे समझ आया उसको देख के मुझे लग रहा है कि इस फिल्म की स्टोरी काफी डीपली निटेड हो सकती है। विजुअल स्टैंड पॉइंट से तो full marks, and I don't think कि 2024 में कोई भी मूवी इस मूवी का मुकाबला कर सकती है विजुअल्स में। एंड अगर स्टोरी लाइन भी इसकी बढ़िया हुई तो भाई वारे न्यारे। The only problem with the movie is कि ये हिंदी बेल्ट में रिलीज नहीं होगी, तो काफी तरसना पड़ेगा इसको देखने के लिए, and that's the only bad thing. बाकी तुम्हारे क्या थॉट्स हैं इस ट्रेलर पे मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर से बताना। और हाँ, अगर कोई डिटेल मुझसे मिस हो गई तो वो भी कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर से बताना। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, और अगर पहली बार यहाँ पे आए तो सब्सक्राइब करना मत भूलना ऐसी और वीडियोस के लिए। Till then, this is your pop culture nerd signing off. We'll see you guys in the next video.